कैसे हैं दोस्तों आप सब, और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ ऑल न्यू TATA SAFARI. और गाड़ी का आप लोग फ्रंट से कंप्लीट लुक देख सकते हैं। क्रोम फिनिश के साथ आप लोगों को इसमें टाटा का लोगो देखने को मिलता है ग्रिल में। ट्राई एरो डिजाइन में आप लोग देख सकते हैं कंप्लीट, जो कि टाटा हैरियर से इसको अलग बनाता है। बाकी फ्रंट से गाड़ी सेम है, आप लोग देख सकते हैं। एलईडी डीआरएल्स देखने को मिलते हैं एलईडी टर्न इंडिकेटर के साथ, जो कि वही काम करेंगे। नीचे की तरफ प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिलता है। हाई बीम के लिए हेलोजन बल्ब देखने को मिलेगा आप लोगों को, और वहीं पे फॉग लैम्प देखने को मिलती है गाड़ी में। गाड़ी की साइड प्रोफाइल से आप लोग कंप्लीट लुक देख सकते हैं। 18 इंच के इसमें दोस्तों आप लोगों को मशीन कट एलॉय व्हील्स देखने को मिलते हैं, आप लोग देख सकते हैं। काफ़ी अच्छे डिज़ाइन के साथ बॉडी क्लैडिंग देखने को मिलती है ऑल ओवर पूरी गाड़ी में। गाड़ी का साइड से कंप्लीट दोस्तों लुक्स देख सकते हैं आप लोग। Outside O R V piano black finish में मिलेंगे with LED turn indicator integrated, ये आप लोग देख सकते हैं। और डोर हैंडल में भी आप लोगों को कीलेस गो देखने को मिलेगा को ड्राइवर साइड। ऊपर रूफ में पैनारोमिक सनरूफ, रूफ रेल्स और शार्क फिन एंटीना देखने को मिलता है गाड़ी में। और गाड़ी के पीछे से भी लुक की कंप्लीट आप लोग देख सकते हैं कैसा कुछ दिख रहा है। कलर ऑप्शन की बात करें तो आप लोगों को इसमें तीन देखने को मिलेंगे। ये रॉयल ब्लू कलर आप देख रहे हैं, इसके अलावा ग्रे और व्हाइट कलर का भी ऑप्शन अभी फिलहाल के लिए टाटा ने बताया है इसमें। और गाड़ी का पीछे से कंप्लीट आप लोग लुक देख सकते हैं। सेफ्टी फीचर्स की बात करें इस पर्टिकुलर वेरिएंट की, तो इसमें आप लोगों को six airbags, tyre pressure monitoring system, A B S, E B D, electronic parking brake, ये सब फीचर्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ऊपर स्पॉइलर में LED high mount stop lamp देखने को मिलेगा और ये शार्क फिन एंटीना। और यहाँ रूफ रेल्स में भी काफ़ी अच्छा डिज़ाइन दिया गया है सफारी का, वहाँ पे बैजिंग देखने को मिलेगी। गाड़ी में आप लोगों को ऑल फोर डिस्क ब्रेक देखने को मिलेंगे, स्टैंडर्ड हर वेरिएंट में TATA SAFARI के। और गाड़ी का आप लोग पीछे से भी कंप्लीट लुक देख सकते हैं। गाड़ी की अगर अगर बूट की स्पेस की बात करें तो थर्ड रो अगर आप फोल्ड कर देंगे तो 447 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलेगा गाड़ी में। गाड़ी की लेंथ की बात करें तो 4.6 मीटर की लेंथ मिलेगी और 1.8 मीटर की हाइट मिलेगी गाड़ी में। और ऐसा कुछ दिखता है गाड़ी के पीछे के पैसेंजर साइड गेट का लुक, ये आप लोग देख सकते हैं। एम्बिएंट लाइटिंग देखने को मिलेगी डोर में, और ये नीचे भी लैम्प देखने को मिलेगी गाड़ी में। और ऐसी कुछ दिखती है पीछे की थर्ड रो की सीट्स, वहाँ पे भी लैंप और एसी वेंट देखने को मिलते हैं कंट्रोलर के साथ। और ये सेकेंड रो सीट्स आप लोग कंप्लीट लुक देख सकते हैं सीट का। और चलिए अब गाड़ी के अंदर बैठ जाते हैं। और दोस्तों जो गाड़ी में अगर बेंच सीट भी आप लोगों को देखने को मिलती है, लेकिन आप लोगों को इसमें कैप्टन सीट्स का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, तो वो भी आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है। पीछे की तरफ दो रीडिंग लैम्प देखने को मिलती हैं, वाइट लाइट, ये ग्रैब हैंडल कोट हुक के साथ दोनों ही साइड देखने को मिलता है। और ये फ्रंट डैशबोर्ड का लुक पीछे की सीट से ऑल न्यू TATA SAFARI का आप लोग कंप्लीट लुक देख सकते हैं। यहाँ पे थोड़ी बहुत स्पेस मिलती है आप लोगों को। ऑर्चिड वाइट कलर में इंटीरियर देखने को मिलता है गाड़ी में आप लोगों को। और ये नीचे यहाँ पे दो यूएसबी सॉकेट दिए गए हैं, चार्जिंग सॉकेट। और ये वाइट अगर आप लोगों को दिया गया है तो इसको अगर मेंटेन करना थोड़ी मुश्किल होगा क्योंकि डस्ट जल्दी कैच करता है।
पिलर्स में आप लोगों को दोस्तों एसी वेंट्स देखने को मिलते हैं, सिक्स एयरबैग्स मिलते हैं गाड़ी में। एक्सपेक्टेड प्राइसिंग की बात करूँ गाड़ी में आप लोगों की तो आप लोगों की between sixteen to twenty two lakh आप लोगों की एक्स शोरूम प्राइसिंग रखी जाएगी इसकी। टाटा हैरियर से आप मान के चलिए एक डेढ़ लाख रुपए महंगी पड़ेगी ये TATA SAFARI. और ड्राइवर साइड भी कीलेस गो देखने को मिलता है आप लोगों को। और ड्राइवर साइड डोर का आप लोग कंप्लीट लुक देख सकते हैं। ऑल फोर पावर विंडो की कंट्रोल वहाँ देखने को मिलती है। ये नीचे यहाँ भी लैम्प देखने को मिलता है, बॉटल होल्डर और प्रॉपर आप लोगों को अम्ब्रेला होल्डर भी देखने को मिलता है गाड़ी में डोर में। JBL के म्यूजिक सिस्टम देखने को मिलता है टॉप वेरिएंट में। ड्राइवर साइड सीट आप लोगों की पावर एडजस्टेबल देखने को मिलती है, सिक्स वे आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। और चलिए गाड़ी के अंदर बैठ जाते हैं और प्रॉपर एक थर्ड के साथ जो गाड़ी का डोर है वो क्लोज होता है। और ऐसा कुछ दिखता है दोस्तों गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप लोग देख सकते हैं। और इसको एक बार मैं आप लोगों को ऑन करके भी दिखा देता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों जो इसमें आप लोगों को स्पीडोमीटर मिलता है राइट साइड में मिलता है, जो कि आप लोगों को एनालॉग मिलता है और उसके बाद आप लोगों को जो स्क्रीन मिलती है वहाँ पे डिजिटल देखने को मिलती है। और ओवरऑल डैशबोर्ड की फिनिश की बात करें तो एक प्रीमियमनेस गाड़ी में आप लोगों को देखने को मिलेगी। और कुछ ऐसा ही आप लोग देख सकते हैं, कंप्लीट स्वाइप होता है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। और यहाँ से जो इसकी एसी के कंट्रोल आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। ओवरऑल जो आप लोगों की फिट एंड फिनिश है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है सारी चीज़ों में। और ऐसा कुछ देखेगा गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी है। ये आप लोगों के क्रूज कंट्रोल और वहीं पे आप लोगों को स्टीयरिंग पे ही इंफोटेनमेंट के कंट्रोल देखने को मिलते हैं। और बोनट आप लोगों को गाड़ी में दिखाई देता है, काफ़ी अच्छी चीज़ है जो कि एक एसयूवी वाला फील आता है, क्योंकि सफारी एक आप लोग जानते हैं गाड़ी में उसको कोई इंट्रोडक्शन देने की नाम नहीं है। और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को इसमें टेरेन मोड्स भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि नॉर्मल, वेट और रफ। और गाड़ी की कीज़ आप लोग देख सकते हैं। और यह है दोस्तों इसका सेवन इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, जो कि सपोर्ट करता है एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले और टाटा। इसमें आप कनेक्टेड कार फीचर्स भी आप लोगों को देने लगा है। उसके लिए आप लोगों को अलग से आयरा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा अगर वो यूज़ करेंगे तो। और यहाँ से आप इसको मैनुअली भी कंट्रोल कर सकते हैं। तीन आप लोगों को इसमें मोड्स देखने को मिलते हैं, सिटी, इको और स्पोर्ट। और ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी देखने को मिलता है with heater, dust and pollen filter के साथ। और यहाँ पूरी ब्लैक फिनिश में देखने को मिलती है। और ये है दोस्तों सिक्स स्पीड का manual gear box, six speed torque converter का भी ऑप्शन मिलता है। और इसमें आप लोगों को ऑटोमेटिक इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक देखने को मिलता है आप लोगों को। ये आर्मरेस्ट के अंदर काफ़ी अच्छी स्पेस दी गई है ट्वेल्व के चार्जिंग सॉकेट के साथ। कूल्ड आप लोगों को देखने को मिलेगा वो। ऊपर की तरफ रीडिंग लाइट्स देखने को मिलती हैं।
इसको आप सेपरेट भी जला सकते हैं और इंडिविजुअली भी जला सकते हैं complete. Auto dimming rear view mirror मिलता है गाड़ी में। पैसेंजर साइड सनशेड में वैनिटी मिरर विथ लाइट देखने को मिलती है और ड्राइवर साइड सनशेड में आप लोगों को नहीं देखने को मिलती है लाइट, जो कि देना चाहिए थी। और यहाँ पे आप लोगों को तीन अलग अलग बटन्स देखने को मिलते हैं सनरूफ को कंट्रोल करने के लिए, ताकि आप कंफ्यूज ना हो किसी भी चीज़ के लिए। अगर आप एक बटन प्रेस करेंगे तो आप लोगों को जो ब्लाइंड है सनरूफ बेसिकली ओपन हो जाएगा, एक उसको टिल्ट करने के लिए और एक केवल उसकी जो शेड है उसको हटाने के लिए, आप लोग देख सकते हैं। और पूरा पीछे तक जाता है जो इसका रूफ है वो, पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिलता है गाड़ी में और काफ़ी एरी फीलिंग ले आता है गाड़ी के अंदर ये, ये आप लोग देख सकते हैं। पूरा पीछे तक जाता है वो ग्लास, उसका जो कवर है वो। और यहाँ से आउटसाइड ओ की भी साइज़ आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है वो भी। और अगर आप लोगों को TATA SAFARI से रिलेटेड कुछ भी इन्फॉर्मेशन जानी हो दोस्तों तो आप लोगों को डीलरशिप का नंबर भी मिल जाएगा, तो आप उनको कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। Tilt and telescopic steering wheel देखने को मिलता है गाड़ी में, आप लोगों को बता दूं, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। और गाड़ी के अंदर बैठने में कहीं ना कहीं आप लोगों को एक प्रीमियम फील आएगा। और यहाँ से आइए दोस्तों गाड़ी का बोनट ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ से ओपन हो जाएगा गाड़ी का बोनट और देख लेते हैं गाड़ी का इंजन। तो चलिए दोस्तों गाड़ी का बोनट ओपन कर लेते हैं हम। तो दोस्तों ये है टाटा का 2000 CC four cylinder turbo charge diesel engine, 170 bhp की पावर देगा ये और 350 एनएम ऑफ टॉर्क। कंप्लीट आप लोग लुक देख सकते हैं इसका। सेम यही इंजन आप लोगों को टाटा हैरियर में भी देखने को मिलता है सेम ट्यूनिंग के साथ। हालांकि इसमें हाइड्रोलिक स्टड्स नहीं आते जो कि देना चाहिए थे गाड़ी में। ये आप लोग देख सकते हैं ऊपर पैडिंग मिलती है जिससे केबिन में साउंड कम जाए। तो दोस्तों चलिए गाड़ी का बोनट क्लोज कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा ये TATA SAFARI का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप लोग और ऐसी वीडियो देख सकें। साथ ही में मुझे instagram में फॉलो करना है तो लिखिए rajatshrivastava1310। तो दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए jai Hind जय भारत।